Hello friends, viral morphology के नेक्स्ट टॉपिक में आपका स्वागत है। मैं हूं Dr Ankit Jain. मैं ये सारे वीडियोस वेटनरी वायरोलॉजी की बुक मर्फी से बना रहा हूं। तो let me continue viral morphology. Last video में हमने पढ़ा था कि कैसे X-Ray क्रिस्टलोग्राफी से हम वायरस के अल्फा और बीटा हेलिक्स को देख सकते हैं। अब हम इसमें आगे पढ़ेंगे कैप्सिड स्ट्रक्चर के बारे में। सो बेसिकली जो कैप्सिड है वो एक स्ट्रक्चर है जो कि न्यूक्लिक एसिड को सराउंड करता है। ये न्यूक्लिक एसिड है और ये कैप्सिड है। So friends, capsid is composed of a basic unit capsomere. और ये क्वेश्चन हमेशा आता है, ये एक ऑब्जेक्टिव है, ये आपको याद रखना है। कैप्सिड structural protein है एंड कैप्सिड जो है वो कैप्सोमियर की वीक केमिकल बॉन्डिंग से बना होता है। अब ये जो वीक केमिकल बॉन्डिंग से हैं, इससे कैप्सिड के दो टाइप के पैटर्न बनते हैं। पहला पैटर्न है आइकोसाहेड्रल सिमेट्री और दूसरा पैटर्न है हेलिकल सिमेट्री। सो इस पिक्चर में बहुत क्लियर है, icosahedral symmetry is mainly composed of 12 vertices, 30 edges and 20 faces. ये आइकोसाहेड्रल सिमेट्री में होते हैं और ये हमें याद रखना है। हेलिकल सिमेट्री में न्यूक्लिक एसिड, ये न्यूक्लिक एसिड है जो डार्क कलर का है, ये देखें आप, न्यूक्लिक एसिड सराउंड करता है कैप्सोमियर्स को और इस टाइप से न्यूक्लियोप्रोटीन की एक सर्कुलर लेयर बनाता है, इस टाइप से हेलिकल लेयर बनाता है। इसको इसलिए हम हेलिकल स्ट्रक्चर कहते हैं। तो इस टाइप से दो स्ट्रक्चर हो गए कैप्सिड के, पहला है आइकोसाहेड्रल सिमेट्री एंड दूसरा है हेलिकल सिमेट्री।
आइकोसाहेड्रल सिमेट्री में 12 वर्टिसेस होते हैं। 12 वर्टिसेस का मतलब ये है कि ये जो कॉर्नर हैं इनको हम वर्टिसेस कहते हैं। तो इस टाइप के एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, इस टाइप से 12 वर्टिसेस होते हैं। 30 एजेस होते हैं। तो इसमें इस फोटोग्राफ्स में और इजी है। 12 वर्टिसेस होते हैं, 30 एजेस होते हैं। तो ये जो बॉर्डर्स आपको दिख रही है, ये बॉर्डर एक एज है, ये दूसरी एज है, इस, इस टाइप से 30 एजेस होते हैं और 20 फेसेस होते हैं। ये एक फेस है, इस टाइप से 20 फेसेस होते हैं। आइकोसाहेड्रल सिमेट्री में तीन टाइप की रोटेशनल सिमेट्री होती है। रोटेशनल सिमेट्री उन लोगों को बहुत इजी रहेगा समझना जिन्होंने ट्वेल्थ वगैरह में जो केमिस्ट्री पढ़ी है उसमें हम मिरर इमेजेस वगैरह पढ़ते थे। तो ये देखिए, ये एक रोटेशनल सिमेट्री है। तो इस टाइप की जो rotational symmetry two fold rotational symmetry कहते हैं, यानी कि हम एक एक्सिस बनाएं तो ये टू फोल्ड रोटेशनल सिमेट्री है, यानी कि इस एक्सिस पर अगर वायरस रोटेट होता है तो ये सिमेट्री कम्प्लीटली टू फोल्ड में डिवाइड हो जाएगी। यहाँ आप देखें, ये थ्री फोल्ड रोटेशनल सिमेट्री है, ये फेसेस पर मिलती है, और ये फाइव फोल्ड सिमेट्री है, ये वर्टिसेस पर मिलती है। तो ये याद रखना है दोस्तों, जो टू फोल्ड सिमेट्री है वो एजेस पर मिलती है, जो थ्री फोल्ड सिमेट्री है वो फेसेस पर मिलती है, और जो फाइव फोल्ड सिमेट्री है वो वर्टिसेस पर मिलती है। इसके बाद एक चीज़ आइकोसाहेड्रल सिमेट्री में और ध्यान रखना है, और वो है हेक्सॉन्स और पेंटॉन्स। ये नए टर्म हैं, hexons and pentons. So friends, hexons का मतलब होता है कि जब एक कैप्सोमियर को सिक्स अलग अलग कैप्सोमियर इस पैटर्न में सराउंड करें तो इसको हेक्सॉन कहते हैं। और पेंटॉन्स का मतलब होता है कि जब एक कैप्सोमियर को इस टाइप से अलग अलग कैप्सोमियर सराउंड करें तो ये पेंटॉन्स का पैटर्न होता है। नॉर्मली ये देखा गया है कि जो कॉर्नर्स हैं यहाँ पर पेंटॉन्स का अरेंजमेंट मिलता है और जो फेसेस हैं यहाँ पर हेक्सॉन्स का अरेंजमेंट मिलता है। तो एक एडिनो, ये एक एडिनो वायरस है दोस्तों। तो आप देखें एडिनो वायरस के केस में जहाँ वर्टिसेस होते हैं, वर्टिसेस में पेंटॉन्स का अरेंजमेंट मिलता है और जो फेसेस हैं एंड एजेस हैं यहाँ पर हेक्सॉन्स का अरेंजमेंट मिलता है। ये क्वेश्चन आता है, ये पूछा जाता है, इसलिए दोस्तों इसको आपको याद रखना है। तो इतना था आइकोसाइड्रल सिमेट्री के बारे में। अब आते हैं हेलिकल सिमेट्री के बारे में। हेलिकल सिमेट्री में ये एक इम्पॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव आता है कि जितने भी प्लांट viruses हैं वो जो हेलिकल viruses हैं वो नॉन इन्वेलप्ड होते हैं, ये याद रखना है। और इस नॉन इन्वेलप्ड होने के कारण रॉड शेप्ड के होते हैं, फ्लेक्सिबल होते हैं और या फिर रिजिड होते हैं। वहीं जितने भी एनिमल viruses हैं वो सारे हेलिकल सिमेट्री वाले, आ, उनमें लाइपोप्रोटीन एनवेलप प्रेजेंट होता है। तो ये ऑब्जेक्टिव हमेशा आता है। इसको मैं दोबारा से आपको बता देता हूँ कि जितने भी प्लांट viruses हैं इनमें इन्वेलप नहीं होता। जितने भी एनिमल viruses हैं इनमें इन्वेलप होता है। ये ऑब्जेक्टिव है और ये हमेशा पूछा जाता है। अब यहाँ पर एक एग्जाम्पल है, देखिए ये है इन्फ्लुएंजा वायरस। इन्फ्लुएंजा वायरस में ये आप देख सकते हैं ये हेलिकल न्यूक्लिक एसिड है और हेलिकल न्यूक्लिक एसिड के मल्टीपल फ्रैक्शंस हैं और ये एक कैप्सोमियर की लेयर से, कैप्सिड से सराउंडेड है और ये जो कैप्सिड है इसके आउटर लेयर में इन्वेलप है। तो इस टाइप से इन्फ्लुएंजा वायरस एक इन्वेलप्ड वायरस है।
अब फ्रेंड्स आगे चलते हैं, जहां हम वायरल एनवेलप्स की बात कर रहे हैं तो हमेशा ये क्वेश्चन आता है कि ये एनवेलप कैसे बनता है। तो आप ध्यान दें कि एनवेलप जब भी वायरस में बनता है वो होस्ट से रिलीज़ होने के टाइम पर बडिंग से बनता है। सपोज कीजिए कि ये एक होस्ट है, इसमें एक वायरस है, तो जब वायरस रिलीज़ होता है तो होस्ट में एक बड बनता है और यहाँ से ये वायरस रिलीज़ होता है। तो वायरस जब भी बडिंग से रिलीज़ होता है इसमें हमेशा एनवेलप जो होता है वो होस्ट से आता है। So the envelope is originated from the host lipid layer, ये हमें याद रखना है। अब इसमें एक चीज़ और आती है कि इन्वेलप में कौन-कौन से प्रोटीन्स होते हैं। तो इन्वेलप में याद रखना तीन टाइप के प्रोटीन्स होते हैं। पहला होता है ग्लाइकोप्रोटीन, इसके बाद दूसरा होता है मैट्रिक्स प्रोटीन और तीसरा होता है, अ, फ्यूज़न प्रोटीन। ये तीन टाइप के प्रोटीन्स होते हैं, पहला ग्लाइकोप्रोटीन, दूसरा मैट्रिक्स प्रोटीन और तीसरा फ्यूज़न प्रोटीन। जो ग्लाइकोप्रोटीन और फ्यूज़न प्रोटीन हैं ये ग्लाइकोसाइलेटेड होते हैं। ग्लाइकोप्रोटीन या तो ट्राइमर्स होते हैं और या फिर टेट्रामर्स होते हैं। ओके, अ, यहाँ लिखा है ट्राइमर्स। ट्राइमर्स, अ, इनको हम पेप्लोमर्स भी कहते हैं और ये पेप्लोस का मीनिंग होता है इन्वेलप। अ, इसको हम स्पाइक्स भी कहते हैं और ये टेट्रामर्स भी होते हैं। इसी के साथ जो फ्यूज़न प्रोटीन है वो ग्लाइकोसाइलेटेड होते हैं और ये पेप्लोमर्स के साथ एसोसिएटेड होते हैं। इसके बाद मैट्रिक्स प्रोटीन जो है, मैट्रिक्स प्रो-, मैट्रिक्स प्रोटीन जो होता है नॉन ग्लाइकोसाइलेटेड होता है और ये, अ, जो इनर लेयर है उसमें पाया जाता है। तो मोस्टली ये तीन टाइप के आपको हमने, अ, इन्वेलप में एसोसिएटेड प्रोटीन्स बताए हैं। पहला है ग्लाइकोसाइ-, ग्लाइकोसाइलेटेड प्रोटीन, दूसरा है फ्यूज़न प्रोटीन और तीसरा है मैट्रिक्स प्रोटीन। ओके, ये तीन टाइप के प्रोटीन्स हैं और ये तीनों टाइप के प्रोटीन्स का भी स्ट्रक्चर हम आपको बताते हैं। For example in case of influenza virus आप देख सकते हैं यहाँ पर, uh, ये जो प्रोटीन है ये मैट्रिक्स प्रोटीन है जो इनर लेयर है, और इसके बाद में, uh, इस लिपिड बाय लेयर में आप ये देखेंगे ये स्पाइक्स हैं, ये पेप्लोमर हैं और ये पेप्लोमर जो हैं, अ, ये ट्राइमर्स हो सकते हैं और टेट्रामर्स हो सकते हैं। तो ये ट्राइमर्स है हेमेग्लूटिनिन और न्यूरामिनिडेज जो है टेट्रामर है। हेमेग्लूटिनिन ट्राइमर है, न्यूरामिनिडेज टेट्रामर है। इसके बाद में ये मैट्रिक्स प्रोटीन आपको एक बता दिया, दूसरा हमने आपको बताया यहाँ पर पेप्लोमर्स, ये दूसरा ये ग्लाइकोप्रोटीन्स हैं, और एक इसमें आता है फ्यूज़न प्रोटीन जो इसमें नहीं दिखाया गया है। अब इसमें फंक्शंस आपको बताते हैं इन तीनों प्रोटीन्स के जो कि इन्वेलप पर प्रेजेंट होते हैं, इनके फंक्शन क्या हैं। जो ग्लाइकोप्रोटीन्स हैं जैसे हेमेग्लूटिनिन्स, न्यूरामिनिडेज, ये ग्लाइकोप्रोटीन्स बेसिकली एंटीजन का काम करते हैं। इनका एंटीजेनिक प्रॉपर्टी होती है, ये अटैचमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं फ्रॉम the host. Host से जब ये वायरस अटैच होता है तो ये स्पाइक्स से अटैच होता है विद हेल्प। ये वायरस है और ये होस्ट है, तो वायरस होस्ट से स्पाइक्स से अटैच होता है और ये अटैचमेंट जो है ये बेसिकली ग्लाइकोप्रोटीन है, ये ट्राइमर्स होते हैं या टेट्रामर्स होते हैं, और ये ग्लाइकोप्रोटीन बेसिकली अटैचमेंट का काम करते हैं और एंटीजेनिक होते हैं, इन नेचर एंटीजेनिक होते हैं। दूसरा आता है मैट्रिक्स प्रोटीन। मैट्रिक्स प्रोटीन जो है रिजिडिटी का काम करते हैं, ये एक वायरस को स्पेसिफिक शेप प्रोवाइड करते हैं और ये जो है लिपिड बायलेयर में इनर एस्पेक्ट पे होते हैं। तीसरा हमने आपको बताया फ्यूज़न प्रोटीन। फ्यूज़न प्रोटीन मुख्य रूप से जब ये होस्ट के साथ अटैचमेंट होता है तो होस्ट के साथ फ्यूज, ये होस्ट सेल है और ये वायरस है, तो वायरस जब होस्ट से अटैच होता है तब फ्यूज़न के लिए फ्यूज़न प्रोटीन की ज़रूरत होती है। तो आपने देखा होगा कि इस टाइप का जो बर्ड बन कर के ये वायरस जो है जब फ्यूज़ होता है तो फ्यूज़न के टाइम पर जो लिपिड बायलेयर होस्ट की है उसके साथ में इस फ्यूज़न प्रोटीन का यूज़ होता है और ये होस्ट के साथ फ्यूज़ हो जाता है। तो अब इसमें आपको एक चीज़ ध्यान रखना है और वो ये है कि ये प्रोटीन्स कहाँ कहाँ मिलते हैं। So the glycoprotein is found in orthomyxovirus, paramyxovirus, then rhabdoviruses, then filoviruses, then coronaviruses, then bunyaviruses, then arenaviruses and retroviruses. Okay, यहाँ एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ये आठ वायरसेस ऐसे हैं जिनमें ग्लाइकोप्रोटीन मिलते हैं, ये याद रखना है आपको। इसके बाद आते हैं मैट्रिक्स प्रोटीन किन में मिलता है। मैट्रिक्स प्रोटीन मिलता है orthomyxoviruses, paramyxoviruses, rhabdoviruses, filoviruses, retroviruses But not in corona viruses and not in bunya viruses and not in arena viruses. तो यहाँ पर एक, दो, तीन, चार और पाँच, ये पांच viruses में आपको मैट्रिक्स प्रोटीन मिलता है। तो ये कॉमन है आठ viruses, इन आठ viruses को याद रखना है, ortho, para, rhabdo, filo, corona, bunya, arena और रेट्रो। इन सभी में ग्लाइकोप्रोटीन मिलते हैं, जबकि ऑर्थो, पैरा, रेब्डो, फिलो और रेट्रो इनमें हमें मैट्रिक्स प्रोटीन मिलते हैं, लेकिन कोरोना, बनिया और एरिना इनमें मैट्रिक्स प्रोटीन नहीं मिलते हैं। इस चीज़ का हमको ध्यान रखना है। सो होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मैं और भी आगे इस टाइप के वीडियो आपके साथ शेयर करूँगा। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए धन्यवाद।